Hello guys, welcome to my channel. और मैं क्लासेस स्टार्ट करने वाला हूँ JLPT level N5 and JLPT level N3 के लिए ही ओनली। मैंने यहाँ अपने JAPAN की लाइफ में कुछ टाइम निकाल के पढ़ाने का सोचा है, तो इसलिए सिर्फ दो ही बैचेस मैं ले सकता हूँ, इससे ज़्यादा मैं नहीं ले सकता हूँ। सिर्फ दो बैचेस, बहुत ही लिमिटेड सीट्स हैं। और दिन क्या होंगे मैं आपको बता देता हूँ। ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे को ही क्लास होगी। टाइमिंग आपको मैं अप्रॉक्सीमेटली वहाँ पे बता दूंगा। अभी मैं फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वो लिंक पे क्लिक करें और आप रजिस्टर कर सकते हैं। जो सीट्स हैं वो N5 के लिए ओनली 15 हैं, ये मैक्सिमम सीट्स हैं। N5 की थोड़ी सी बढ़ सकती हैं अगर कोई मुझे बोले कि हाँ मुझे ज़रूरी पढ़ना है। देन N3 के लिए ओनली 15 सीट्स हैं एंड N3 में पहले ही सीट्स फिल हो चुकी हैं, बहुत कम सीट्स रहती हैं। तो अगर कोई N3 पढ़ना चाहेगा तो ज़रूर अपना फॉर्म सबमिट करना। सिर्फ दो ही आपको ऑप्शंस मिलेंगे, एक N3 का और एक N5 का। प्लस आपका डेमो सेशन होगा ट्वेंटी एट्थ इस मंथ की 28 को, मतलब 10 दिन बाद आपका डेमो सेशन होगा। उसमें मैं आपको बताऊंगा और भी डिटेल्स कौन-कौन सी, जैसे फ़ीस के रिलेटेड हो गया, कब सबमिट करनी है, कैसे कुछ है, सिलेबस में हम क्या करेंगे और हमारा टीचिंग का पैटर्न कैसा रहेगा, ये मैं सारी की सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछना, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। बट बहुत ही लिमिटेड सीट्स हैं, मैं बहुत कम स्टूडेंट्स लेने वाला हूं और आई होप कि इस बार स्टडी और भी ज़्यादा ज़बरदस्त होगी। एज you know कि मैं JAPAN में हूँ तो मेरी टीचिंग और मेरे बिहेवियर में एक जापानीज़ कल्चर इंक्लूड हो रहा है, तो उससे स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। कोर्स स्टार्ट हो रहा है मिड ऑफ अक्टूबर, मतलब नेक्स्ट मंथ के 15 तारीख तक आपका कोर्स स्टार्ट होने वाला है। हम करेंगे 5 मंथ्स की प्रिपरेशन, पूरा 5 मंथ्स तक आपका मार्च और अप्रैल तक सिलेबस कंप्लीट होके, रिवीजन होके सारा कुछ ख़त्म हो जाएगा। प्लस आप टारगेट कर रहे होंगे NET test of April 2024 plus JLPT July 2024। इन टेस्ट के लिए हम प्रिपेयर कर रहे होंगे। अगर आप इनकी तैयारी करना चाहते हैं तो आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स आपको डेमो क्लास में मिल जाएगी। इतनी सीट्स अवेलेबल हैं, अगर उतने स्टूडेंट्स फॉर्म फिल कर देते हैं तो मैं इस फॉर्म को कैंसिल करने वाला हूं। उसके बाद आप फॉर्म फिल नहीं कर पाओगे, तो वेट मत करिए, लेट मत करिए, आप जल्दी से जल्दी अप्लाई करिए ताकि आप जापानीज़ को आगे बढ़ा सकें, अपने करियर में यूज़ कर सकें। Thank you.